आप देख रहे हैं केवल सचनीज मैं हूँ धीराज और आप देख रहे हैं केवल सचनीज अभी हम चत्रा जीला के टंडवा परखंड में ब्रिंदा गाउं में हैं जहांके जारखंड और बिहार के एकत्रित राज था जिनके मुख मंत्री तीसरा क्रिस्न बल्ला सहाय यहां चर्चा करने जिसके बारे में आज तक कोई चर्चा नहीं था हम लोग इस जगापे अभी हैं और यहां के कुछ ग्रामीन लोग भी हैं हम उन से बातचीत करेंगे और विशेष जनकारी हम लोग को बताएंगे अभी चलते हम लोग उस गेस्ट हाउस के तरफ यहां के एक स्थानिये हैं ब्रिंदा गाउं के और इस मुख मंत्री के साथ साथ एक सोतंत्र सेनानी भी रहे बीशेष जणकारे हमको बताएंगे यहां के ग्रामीनों के माधियन से सुनेही नाम नागोडराम हुआ ग्राम ब्रिंदा और यहां का यह सुरचीत बन है ब्रिंदा और यहां एक डाक बंगला भी है जिसकी अवस्था भी बहुत ही जर्जर अवस्था है फोरेश्ट विभाग में आता है ना फोरेश्ट के अंदर आता है यह डाक बंगला लगभग आज से 25 वर्ष पहले यह डाक बंगला सब कुछ सुईधा से लैस था और आज का यह परिद्रिस यह है कि यहां सारा ब्यवस्था है सो खतम हो गया है यहां तक कि यह डाक बंगला गिरने के इस्थिती पर आ गया है हम चाहते हैं प्रसासनिक प्राधिकारियों से कि हम लोग बिर्णा का एक पुरानिक धरोहर के रूप में इसको बिक्सित करें किसी भी माध्यम से किसी भी योजना के माध्यम से इसका अगर जिदी विकास होता है तो हमारे गाउं ही नहीं बलकि पूरे परखंड में एक मिसाल कायम होगी और पहले भी यह मिसाल कायम रहा है कि बुंदायक का जब यह डाक बंगला एकदम अपने जब पचीश साल पहले आवस्था में था तो यहां मंतरी विधायक लोग आते थे और यहां रहकर जाते थे हम अपना सहयोगी से आगरा करेंगे कि इस बदहाली को देखाए जब उनीस सो सरसट से तिरसट से ले करके सरसट तक मुख मंतरी थे अरे यह गेस्ट हाउस रहा करते थे यहां जितने भी बियाइपी परसन इधर जो आते थे यही गेस्ट हाउस में रुका करते थे लेकिन नहीं स्थित्य अग्दम बदहाल हो गया है हम अपना सहयोगी से कहेंगे इस बदहाली को दिखाएए कर दो झाल झाल